हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel md9education में। दोस्तों, हाल ही में adobe Lightroom Classic में दो नए बड़े अपडेट आ गए हैं। तो इसमें से सबसे बड़ा अपडेट है Lens Blur का, और साथ ही साथ Point Color का एक अपडेट आ गया है। तो Lens Blur का मतलब क्या है कि उसमें अगर आप कोई इमेज में आपको बैकग्राउंड में ब्लर आपको चाहिए, तो इससे पहले हम क्या करते थे कि adobe Lightroom में कि क्लैरिटी और जो टेक्सचर का जो स्लाइडर है उसको हम माइनस में लेके जाते थे, तो उसमें थोड़ा सा ब्लर वहाँ पे दिख जाता था, लेकिन उसमें इतना अच्छा काम नहीं होता था। लेकिन अभी Lens Blur का जो ऑप्शन यहाँ पे आ गया है Lightroom में, तो काफ़ी हद तक यहाँ पे हमें ब्लर का इफेक्ट हमें देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ Point Color का भी है, तो इसके लिए हम चलते हैं हमारे Lightroom Classic पे, और यहाँ पे मैं आपको इसका वर्जन यहाँ पे दिखा देता हूँ, adobe about Lightroom Classic. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये थर्टीन का वर्जन है, ठीक है। और यही अपडेट आपको Lightroom, यही Lightroom का जो अभी ये Lightroom Classic का जो थर्टीन का जो रिलीज़ है, इसमें जो अपडेट आ गया है वही सेम अपडेट आपको फोटोशॉप के लेटेस्ट वर्जन में मिलेगा। उसमें आपको कैमरा जो सिक्सटीन है वो उसमें ऐड हो गया है, तो उसमें भी सेम आपको Lens Blur और Point Color के ऑप्शन, मतलब वो अपडेट वहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक इमेज ओपन करते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास कुछ इमेजेस है, उस इमेजेस में हम यहाँ पे जो पहली वाली इमेज है इसको हम डेवलप मोड में लेके जाते हैं। इसके लिए हम डी बटन प्रेस करेंगे तो हम यहाँ पे डेवलप मोड में चले जाएंगे। यही यही ऑप्शन आप क्या फोटोशॉप में कंट्रोल शिफ्ट ए की मदद से आप क्या कैमरा के फिल्टर में आप एंटर कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इस इमेज को हमने यहाँ पे ओपन किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बेसिक से लेके यहाँ पे आपको बहुत से पैनल मिलेंगे, बेसिक, टोन कर्व, और इसमें अभी ये नया ऑप्शन ऐड हो गया है Lens Blur. तो यह अभी Early Access पे, मतलब ये Beta Beta टेस्टिंग में। तो जैसे मैं इसको ऑन करूँगा तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ये इस तरह का एक बॉक्स यहाँ पे दिखाई देगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको Lens Blur को पहले अप्लाई करना पड़ेगा, तो उसके बाद आप उस पर एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो जैसे हम हमने इसको अप्लाई कर दिया तो आप यहाँ पे बिफोर आफ्टर देख सकते हैं, ये बिफोर और ये आफ्टर, ठीक है। तो हम इसको कुछ इस तरह से इसका जो ब्लर का जो अमाउंट है यहाँ से बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये Lens Blur यहाँ पे इफेक्ट काम कर रहा है। फिर उसके बाद आपको बुके, मतलब जो ले, अभी Lens Blur में क्या हो गया कि यहाँ पे बहुत सारे जो लाइट्स हैं वो लाइट्स की वजह से वहाँ पे एक बुके का इफेक्ट आ गया है। तो उस बुके को आपको किस तरह से आपको चाहिए, तो ये नॉर्मल डिफ़ॉल्ट है। अगर आपको कुछ इस तरह से बुके चाहिए तो आप इस तरह से सर्कल में ले सकते हैं, या फिर आपको इस तरह से आपको चाहिए तो आप इस तरह से बुके ले सकते हैं, या फिर आपको कुछ सर्कुलर टाइप आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह से ये बुके यहाँ पे रिएक्ट हो रहा है। और आपको आपको कुछ इस तरह से चाहिए तो आप इस तरह से रख सकते हैं। तो मुझे ये भी अच्छा लग रहा है।
ठीक है, ये दो नंबर का भी ठीक है, तो हम डिफ़ॉल्ट ही रखेंगे। तो आप इसको भी एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे बुके को आप बूस्ट कर सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह से। फिर उसके बाद यहाँ पे सब्जेक्ट और पॉइंट, ये दो ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। तो इसमें होता क्या है कि ये फोकल रेंज, जिस तरह से हम कैमरा में किसी सब्जेक्ट का फोटो यहाँ पे लेते तो बैकग्राउंड हमें ब्लर चाहिए होता है, तो हम क्या करते हैं कि सब्जेक्ट के ऊपर लेंस को, उसका जो रिंग रहता है उसको हम फोकस करते हैं। तो उसी तरह से ये हम यहाँ पे अगर ये बाय डिफ़ॉल्ट सब्जेक्ट पे क्लिक होता है तो इससे क्या होता है कि सब्जेक्ट यहाँ पे क्लियर होता है और बैकग्राउंड ब्लर होता है। लेकिन अगर हम यहाँ पे इस पॉइंट को अगर लेते हैं, इस पॉइंट को मैं सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, तो ये क्या करेगा कि सब्जेक्ट को ब्लर कर देगा। मैं यहाँ पे आपको जूम करके दिखा देता हूँ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये इसने सब्जेक्ट को ही ब्लर कर दिया है। तो इस तरह से ये काम करता है। तो हम बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे जो सब्जेक्ट है उसी को हम सेलेक्ट करेंगे, जिससे सब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाए और बैकग्राउंड ब्लर हो जाए। ठीक है, तो इस तरह से ये काम करता है। फिर उसके बाद यहाँ पे हम बिफोर आफ्टर को बंद कर देते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं एक यहाँ पे एक रेंज दी है फोकल लेंथ के लिए। जैसे मैंने अभी बताया कि अगर आपको सब्जेक्ट को सब्जेक्ट को फोकस करना है तो हम सब्जेक्ट को वहाँ पे फोकस करेंगे और बैकग्राउंड को ब्लर करेंगे। अगर बैकग्राउंड में आपको फोकस करना है, सब्जेक्ट को ब्लर करना है, तो आप उस तरह से उस कैमरा की जो जूम लेंस रहती है उसको, या फिर वो फोकस फोकस की रिंग रहती है उसको आप एडजस्ट करते हैं। तो उसी तरह से ये रेंज यहाँ पे दी है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको देखने के लिए हम यहाँ पे विजुअलाइज डेप्थ है इसको हम ऑन करेंगे। तो इससे होगा क्या कि ये जो येलो कलर आपको दिखाई दे रहा है, ये येलो कलर मतलब ये हमारे कैमरे के नज़दीक है, मतलब सब्जेक्ट ये हमारा अभी यहाँ पे नज़दीक है। और जो ब्लू कलर है या फिर जो वायलेट कलर है, पर्पल कलर, वो वो कैमरे के हिसाब से वो बहुत दूर है। ठीक है, तो अगर हम इसको कुछ इस तरह से अगर हम एडजस्ट करेंगे तो ये अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो बैकग्राउंड था वो यहाँ पे वाइट हो गया है और इसको विजुअलाइज में बंद कर देते। आप देख सकते हैं सेम उसी तरह से ये काम हो गया जैसे हमने यहाँ पे मैन जो पॉइंट फोकसिंग किया था। तो यहाँ पे सब्जेक्ट पूरी तरह से भी फोकस हो गया और जो बैकग्राउंड है वो वहाँ पे फोकस में आ गया है। तो कुछ इस तरह से यह आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट हम यहाँ पे ही रखेंगे। फिर इसके बाद अगर चाहिए तो आप इसकी रेंज भी यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। तो आपको बैकग्राउंड या फिर Lens Blur आपको कि, किस तरह से उसकी रेंज यहाँ पे एडजस्ट करनी आप इस तरह से कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मैंने इसकी रेंज को यहाँ पे कम कर दिया तो यहाँ पे जो बुके मैंने यहाँ पे जो सर्कल वाला रखा था वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत ही काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ब्लर यहाँ पे हो गया है। हम सेम उसी तरह से हम बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे बुके रखेंगे तो ये बुके आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरी तरह से सर्कल सर्कल पे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो आप अपने हिसाब से आपको कितना बैकग्राउंड में ब्लर चाहिए आप इस तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो कुछ इस तरह से ये Lens Blur यहाँ पे काम करता है। हम इसी को दूसरे इमेज पे देखते हैं ये किस तरह से काम करता है। यहाँ पे ये मेरे पास दूसरा इमेज है, इसको मैं डेवलप मोड में लेके जाता हूँ। Lens Blur को मैं यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। तो यहाँ पे Lens Blur यहाँ पे अप्लाई हो गया है और यहाँ पे हम चाहिए तो इसकी ब्लर की अमाउंट यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे ब्लर की अमाउंट यहाँ पे मैंने बढ़ा दी। आप चाहिए तो इसमें इसकी रेंज कम ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है, आपको कितना कम ज़्यादा करनी है। ठीक है, तो इस तरह से ये Lens Blur यहाँ पे काम करता है, या फिर चाहिए तो आप यहाँ पे इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लो। ठीक है, तो कुछ इस तरह से ये Lens Blur का जो अपडेट आया है तो आप इसको इस तरह से यूज कर सकते हैं। तो अभी हम चलते हैं जो दूसरा अपडेट है Point Color. तो Point Color किस तरह से काम करता है ये देखते हैं। तो दोस्तों इस तरह से ये इमेज को मैंने डेवलप मोड में ओपन कर लिया है और आपको जो दूसरा अपडेट है ये अपडेट आपको कलर मिक्सर में यहाँ पे मिलेगा। नॉर्मली हम यहाँ पे पहले हम मिक्सर कलर मिक्सर यूज़ करते थे, उसमें उसके सामने आपको Point Color का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। तो इससे पहले हम किस तरह से काम करते थे कि समझो यहाँ पे ये यू है सैचुरेशन लुमिनेंस और यहाँ पे ऑल करेंगे तो ये सारे यू सैचुरेशन लुमिनेंस के आपको जो भी अपडेट है, मतलब ये सारे ये जो स्लाइडर है ये सारे एक ही लाइन में आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर आप किसी अगर आप सैचुरेशन पे काम करना चाहते हैं तो आप सैचुरेशन पे क्लिक करके उस पर काम कर सकते हैं। तो अभी समझो यहाँ पे मुझे ये जो आ, मिट्टी है, इस मिट्टी का कलर मुझे थोड़ा सा सैचुरेट करना है। तो मैं पहले क्या करता था कि यहाँ पे इस पॉइंट को मैं क्लिक करता था और कुछ इस तरह से यहाँ पे क्लिक करके मैं यहाँ पे ऊपर नीचे, ठीक है, कुछ इस तरह से अगर मैं करता हूँ तो यहाँ पे पर्टिकुलर उसी इमेज का या फिर उसी कलर का हम सैचुरेशन यहाँ पे बढ़ा सकते थे। ठीक है, फिर उसके बाद समझो यहाँ पे मैंने दूसरा पॉइंट यहाँ पे लिया और यहाँ पे इस ग्रीन कलर को मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। तो कुछ इस तरह से हम इसका सैचुरेशन पहले हम बढ़ाते थे, फिर वापस से हम यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस तरह से ये काम करता था। ठीक ठीक है, लेकिन अभी उसमें लेकिन अभी जो Point Color यहाँ पे आ गया है तो उसमें और थोड़ा सा एडवांस इसमें ऑप्शन यहाँ पे आ गए। तो किस तरह से यहाँ पे हम इस इमेज को पहले रीसेट कर लेते हैं। ठीक है, इस इमेज को मैंने रीसेट कर लिया, यहाँ पे Point Color को ऑन कर लीजिए। अभी आपको क्या करना है कि जो भी कलर को आपको काम करना है तो उस कलर का पॉइंट कलर आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे एक आई ड्रॉपर यहाँ पे दिया है। समझो यहाँ पे मुझे मिट्टी का कलर यहाँ पे चूज करना है तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, कुछ इस तरह से ये कलर यहाँ पे चूज करूँगा। ठीक है, समझो ये कलर मैंने यहाँ पे पिक कर लिया। तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पे Point Color पिक करेंगे तो उससे रिलेटेड सारे ऑप्शन आपको इस बॉक्स में यहाँ पे दिखाई देंगे। जैसे कि यहाँ पे ये कलर का पूरा बॉक्स आपको दिखाई देगा और यहाँ पे बीच में एक पॉइंट है, मतलब इसका मतलब आप आपने जो कलर यहाँ पे पिक किया है वो यहाँ पे शो कर रहा है। फिर उसके बाद उसके बाजू में एक छोटा सा बॉक्स है, तो उसमें होगा क्या कि उस कलर का जो भी लुमिनेंस वैल्यू है, लाइट का वैल्यू या फिर ब्राइटनेस का वैल्यू आप उसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे कि अभी मैं यहाँ पे इसको नीचे लेके जाता हूँ तो इसमें होगा हुआ क्या कि इसका जो कलर का जो इंटेंसिटी था या फिर लाइट का वो यहाँ पे कम हो गया, अभी यहाँ पे लाइट बढ़ गया है। ठीक है, तो ये कुछ इस तरह से ये काम करता है। और जैसे मैं इसको, इस Point Color को अगर मैं यहाँ पे नीचे लेके जाता हूँ तो यहाँ पे ये क्या होगा कि इसका सैचुरेशन वैल्यू यहाँ पे कम हो गया। और जैसे मैं इसको ऊपर लेके जाता हूँ या फिर कुछ इस तरह से एडजस्ट करता हूँ तो इसमें कलर की जो भी सैचुरेशन वैल्यू है वो यहाँ पे बढ़ेगी। ठीक है, मैं इसको बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे कर देता हूँ। ठीक है, चाहिए तो हम यहाँ पे आपको यू का स्लाइडर मिला है सैचुरेशन का, ल्यूमिनेंस का, आप यहाँ से भी स्लाइडर की मदद से कुछ इस तरह से यहाँ पे काम कर सकते हैं। जैसे कि ये जो मिट्टी का कलर कुछ इस तरह से हो गया है, तो नॉर्मली मिट्टी का कलर कुछ इस तरह से नहीं होता। मैं इस तर, इसको इस तरह से एडजस्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे इसका सैचुरेशन मैं यहाँ पे बढ़ा देता हूँ। ठीक है, लुमिनेंस आपको चाहिए तो आप यहाँ पे लुमिनेंस की वैल्यू यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे हम दूसरा Point Color, दूसरा कलर पिक करेंगे। दूसरा कलर पिक करने के लिए हम सिंपल कलर ड्रॉप आई ड्रॉपर लेंगे और यहाँ पे इस कलर को पिक करेंगे। जैसे पिक करेंगे वापस से हम यहाँ पे आप चाहिए तो इसका सैचुरेशन यू यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे आपको चाहिए तो सैचुरेशन आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे आप लुमिनेंस का वैल्यू अगर आपको बढ़ाना है तो आप यहाँ पे बढ़ा सकते हैं। अगर आपको विजुअलाइज करना है कि या कौन ये जो हमने कलर पिक किया है वो कहाँ कहाँ पे अप्लाई हो रहा है, मतलब कहाँ कहाँ पे उसकी रेंज है, तो यहाँ पे हम विजुअलाइज रेंज कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि ये जो कलर है हमारा कुछ इस तरह से आपको विजुअलाइज करेगा कि ग्रीन कलर हमने पिक किया था तो ग्रीन कलर का रेंज कौन कौन सा है ये हमें इस इमेज में यहाँ पे पता चल रहा है। सेम उसी तरह से यहाँ पे ये कलर मैंने सेलेक्ट किया और इसको विजुअलाइज किया तो इस कलर का जो रेंज है उस इमेज में वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, उसी तरह से हम वापस से तीसरा कलर यहाँ पे पिक करेंगे। यहाँ पे ये जो ब्लू कलर है इसको मैं पिक पिक करता हूँ। आप चाहिए तो इसका यहाँ पे हम सैचुरेशन बढ़ाएंगे। आप यहाँ से ल्यूमिनेंस का वैल्यू अगर आप अलग करना चाहते, यू का वैल्यू अगर आपको अलग रखना है तो आप यहाँ से अलग रख सकते हैं। यहाँ पे है ल्यूमिनेंस, ठीक है, इसको भी आप विजुअलाइज कर सकते हैं कि ये रेंज कहाँ तक आपने पिक की है। फिर उसके बाद बाकी का सेटिंग आप कर सकते हैं उसमें। ठीक है, तो कुछ इस तरह से ये काम करता है। फिर उसके बाद यहाँ पे एक रेंज का स्लाइडर दिया है। जैसे कि सबसे पहले हमने ये कलर पिक किया था, ये इसका रेंज यहाँ पे दिखाई दे रहा है और इस रेंज को हम कुछ इस तरह से इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसका रेंज आपको बढ़ाना है तो आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं और ये विजुअलाइजेशन आपको इसी ऊपर बॉक्स में आपको दिखाई देगा, या फिर आप इसमें बड़े ये जो आपका इमेज है यहाँ पे ऊपर है उसमें भी आप यहाँ पे देख के एडजस्ट कर सकते हैं। उसी तरह से इस ब्लू कलर ग्रीन कलर को भी आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं कि आपको रेंज कहाँ तक बढ़ानी है।
तो यहाँ पे हम इस इमेज को बिफोर आफ्टर देखते हैं। तो ये हमारा पहला वाला ये इमेज इस कुछ इस तरह से था। अभी ये इमेज यहाँ पे हमने Point Color की मदद से यहाँ पे थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट किया है। तो ये नॉर्मल आपको Point Color बताने के लिए मैंने ये काम किया। इसमें आप Lightroom में बहुत ही अलग तरीके से इमेज को एडिट कर सकते हैं, उसको मैनिपुलेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे adobe Lightroom Classic के अपडेट, और ये जो दो अपडेट है Lens Blur और Point Color, ये ये दो जो बड़े अपडेट है, ये अपडेट सेम आपको adobe photoshop का जो 25 का जो वर्जन है तो उसमें भी आपको ये कैमरा में आपको दिखाई देंगे। तो फोटोशॉप में भी अगर आपके पास फोटोशॉप इंस्टॉल है तो फोटोशॉप में भी जाके आप इसके एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अगर आपको कुछ भी अगर सीखने को मिला है तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।